हेलो फ्रेंड्स, आपका मेरे चैनल में स्वागत है। मैं आज आपको वेज मोमो बनाना सिखाऊंगी, साथ में मोमो के साथ खाने वाली चटनी भी बनाना सिखाऊंगी। तो चलिए इस चटनी को हम बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए हम आठ दस कली लहसुन को छील कर रख लिए हैं। तेल चाहिए, नमक चाहिए और एक चम्मच कॉर्नफ्लोर लेंगे हम और एक चम्मच सिरका लेंगे, विनेगर, और पानी चाहिए और एक चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च लेंगे और छः सात लाल मिर्च को हम चार घंटे के लिए पानी में भिगो कर रखे हुए थे। अब हम गैस को ऑन कर दिए, गैस पर तवा चढ़ा दिए। अब हम लहसुन को रोस्ट कर लेंगे। जब लहसुन रोस्ट हो जाएगा हमारा तो हम गैस को बंद कर देंगे। लहसुन हमारा रोस्ट हो चुका है। अब हम इसको एक बर्तन में निकाल लेते हैं। अब मिक्सी के जार में हम जो हम भिगो कर रखे थे लाल मिर्च वो डाल देंगे और रोस्ट किया हुआ लहसुन डाल देंगे और दो तीन चम्मच पानी ऐड कर देंगे और आधा नमक हम इसमें अभी डाल देंगे। बारीक पीस लेंगे। अब हम गैस को ऑन कर दिए हैं। कढ़ाई को गर्म होने देंगे। कढ़ाई जब हमारा गर्म हो जाएगा, इधर हम कॉर्नफ्लोर में पानी डाल देंगे और उसका घोल तैयार कर लेंगे। घोल एकदम पतला रहना चाहिए इस तरह का। और कढ़ाई हमारा गर्म हो चुका है, इसमें हम एक चम्मच तेल डाल देंगे। तेल जब हमारा गर्म हो जाएगा तो लाल मिर्च वाला जो पीस के रखे थे वो डाल देंगे और हल्का पानी डाल देंगे और इसको अच्छे तरीके से चलाएंगे। फिर इसमें एक चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च ऐड कर देंगे और इसको पकाएंगे अच्छी तरह से। हल्का पानी भी डाल देंगे और इसको चलाते रहेंगे। गैस का आंच तेज़ ही रखेंगे। अब हम स्वादानुसार नमक डाल देंगे। आधा नमक तो हम पहले ही डाल चुके थे। अब हम एक चम्मच इसमें विनेगर डाल देंगे, सिरका। इसको चलाएंगे। जब अच्छी तरह से उबाल आने लगेगा तब इसमें हम घोल किया हुआ जो कॉर्नफ्लोर था पानी में वो हम डाल देंगे। डाल के इसको हम अच्छे तरीके से उबालेंगे। देखिए चटनी हमारा बन के रेडी हो चुका है, कितना अच्छा कलर आया है। अब हम गैस को बंद कर देते हैं। चटनी हमारा बन के तैयार है। अब हम मोमो बना लेते हैं। चलिए अब मोमो बनाना शुरू करते हैं। मोमो बनाने के लिए हम इसके लिए हम 300 ग्राम पत्ता गोभी को धोकर कद्दूकस करके रख लिए थे और एक मीडियम साइज़ का गाजर है उसको भी कद्दूकस करके रख लिए थे और एक मीडियम साइज़ का प्याज है उसको बारीक काट लेंगे। अदरक थोड़ा सा है कद्दूकस किया हुआ, आधा छोटा चम्मच, दो तीन चुटकी काली मिर्च पाउडर है, तीन हरी मिर्च है, आठ नौ कली लहसुन है छिला हुआ, नमक है, तेल चाहिए दो चम्मच, मैदा चाहिए दो सौ ग्राम, पानी चाहिए। अब हम मिक्सी का जार लेंगे, उसमें हरी मिर्च को तोड़ के डाल देंगे और लहसुन डाल देंगे और इसको दरदरा पीस लेंगे, ज़्यादा बारीक नहीं पीसना है। दरदरा पेस्ट इसका तैयार कर लेना है। अब हम गैस को ऑन कर दिए हैं, कढ़ाई हमारा गर्म हो गया है। कढ़ाई में हम दो चम्मच तेल डाल देंगे। तेल डालने के बाद तेल जब हमारा गर्म हो जाएगा तो उसमें हम कद्दूकस किया हुआ अदरक डाल दिए हैं। अदरक जब हमारा पक जाएगा तब उसमें हम लहसुन हरी मिर्च का पेस्ट डाल देंगे और उसको चलाएंगे। इसको आधा मिनट तक चलाना है। फिर से हम इसमें प्याज था बारीक कटा हुआ वो डाल देंगे और थोड़ा चलाएंगे। आंच अभी मीडियम फ्लेम पर ही रखेंगे। अब इसमें हम कद्दूकस किया हुआ गाजर ऐड कर देंगे और उसको चलाएंगे। फिर इसमें पत्ता गोभी था वो हम डाल देंगे और उसको अच्छे तरीके से इन सभी चीज़ों को मिलाकर चला लेंगे। अब हम गैस का फ्लेम तेज कर देंगे और इसमें हम दो तीन चुटकी काली मिर्च पाउडर ऐड कर देंगे और इसको चलाएंगे ताकि इसका पानी सूख जाए। अब हम इसमें स्वाद अनुसार नमक ऐड कर देंगे। इसको चलाना है दो मिनट तक। अब हो चुका है, गैस बंद कर देते हैं। यह हमारा स्टफिंग रेडी है। अब हम एक बर्तन लेंगे, इसमें हम मैदा डाल देंगे। मैदा डालने के बाद इसमें हम दो तीन चुटकी नमक डाल देंगे और एक दो बूंद तेल डाल के इसको अच्छे तरीके से मिला लेंगे। फिर इसमें हल्का हल्का पानी दे के हल्के हाथों से मुलायम आटा गूँथ लेना है।
आटा ज़्यादा सख्त नहीं लगाना है हमको। देखिए इस तरह का आटा रहना चाहिए। अब हम इसको ढक के रख देते हैं अलग। एक बर्तन लेंगे और इसमें हम दो तीन गिलास पानी डाल देंगे। अब हम गैस को ऑन कर लेते हैं और इसको हम ऊपर चढ़ा देंगे। अब हम एक छलनी लेंगे इस तरह का। अब इसमें तेल लगा देंगे चारों तरफ से। इस तरह से हमको तेल लगाना है। फिर इस पर हम डाल देंगे और गैस की आंच को धीमा करके छोड़ देंगे। गूँथा हुआ मैदा को हम लंबा कर लेंगे और इसको समान भाग में टुकड़ों में बांट लेंगे। अब इसका हम लोई बना लेंगे एक एक करके। अब इसका हम पूरी तैयार कर लेते हैं मोमो के लिए। इस पूरी को बेलने के लिए हमको नीचे के तरफ से ही बेलना है, बीच से नहीं बेलना है। जिस तरह से हम पूरी को बेल रहे हैं उसी तरह से बेलना है, क्योंकि अगर आप बीच से बेलिएगा तो बीच में पतला हो जाएगा और साइड में मोटा ही रह जाएगा, जिससे आपका मोमो अच्छा नहीं बनेगा। इसी तरह से हमको पूरी तैयार कर लेना है। दूसरा पूरी भी हम बेल लेते हैं। ध्यान रखना है कि नीचे से ही बेलना है। अगर आपके बेलन में सटने लगे तो आप सूखा मैदा लगा लीजिए। इस तरह से दस बारह पूरी हम तैयार कर लेंगे। ये मोमो खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। आप इसे एक बार बनाइए। देखिए अब हम इसका स्टफिंग कर लेते हैं। इसमें हम स्टफिंग डाल दिए हैं। जिस तरह से हम बना रहे हैं आप उस तरह से बना लीजिएगा। इस तरह से थोड़ा दूरी दूरी पे इसका प्लेट बना के हम इसको बैठा देंगे। ये बहुत ही आसानी तरीके से बन जाता है। देखिए ये हम एक मोमो बना चुके हैं, दूसरा भी हम बना लेते हैं। इसी तरह से बनाना है। एक और डिज़ाइन का हम आपको मोमो बनाना बता देते हैं, जो बहुत ही सिंपल तरीके का है। इस तरह से आपको मोड़ के मुंह बंद कर देना है स्टफिंग भर के, और इसको घुमा देना है। इस तरह से भी आप मोमो बना सकते हैं। अब हम गैस ऑन किए ही हुए थे, अब इस छन्नी पे हम डाल देंगे इसको सारे मोमो को और इसको ढक देंगे और पाँच सात मिनट के लिए छोड़ देंगे धीमी आंच पर। ये स्टीम हो चुका है। अब इसको हम एक तरफ से पक चुका है, दूसरी तरफ से इसको हम पलट देते हैं चाकू की सहायता से।
और फिर से इसको ढक देंगे तीन चार मिनट के लिए। तीन चार मिनट हो चुका है, मोमो हमारा बन के रेडी हो चुका है। देखिए कितना अच्छा बना है हमारा मोमो। अब हम इसको निकाल लेते हैं, सर्व करने के लिए रेडी है। आप इसे एक बार बना के ट्राई कीजिए। ये मोमो की रेसिपी और उसकी चटनी आपको कैसी लगी ये मुझे बताइए। अगर आपको ये अच्छा लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए। Thank you.